वेल्कम बैक आज का हाउस प्लान 23 फीट बाइ 24 फीट का होगा जो की टोटल 552 स्क्वार फीट का हाउस प्लान है जिसमें की दो बेड्रूम लिविंग प्लस डाइनिंग और साथ में कीचन सारा कुछ अटेज्ट है और एक पार्किंग एरिया छोड़ा गया है यह एक आडिय यह कंप्लीट हाउस प्लान बास्तू के हिसाब से बना गया है जिसमें की साथ हिस्ट हमारा किचन हो जाएगा और मेंडोर इसका साथ फेसिंग होगा आप इसे चाहे तो मोडिफाई भी कर सकते हैं अपने रिक्वार्मेंट और प्लोट साइज के हिसाब से और विंडो आप कि कौस्टिंग क्या होगी वह हम सारा कुछ लास्ट में डिटेल में देखेंगे पहले हम इसका आटर वाल और पार्टिशन वाल ड्रा कर लेते हैं और विंडो की बात करता विंडो अपने नेवर अपनिंग एस पेस के हिसाब से रंज कर सकते हैं इसमें सारा विंडो डारक्शन की बात करते हैं में डोर हमारा साथ फेसिंग होगा में डोर की वीर्थ फोर फीट रखी गई है आप डोर का साइज फोर फीट बाइट फीट रख सकते हैं आप चाहते से डबल डोर भी यूज कर सकते हैं या फिर सिंगल डोर तो डामेंशन डोर की फोर फीट बा रखा गया है और यह हमारा फर्स्ट फ्लोर पे चल जाएगा इसके नीचे एक स्टोरेज दिया गया है स्टोरेज की डामेंशन की बाद करें तो यह थ्री फीट बाइ सिक्स फीट फाइव इंच रखा गया आप चाहे तो इससे आजा पार्किंग भी यूज कर सकते हैं नीचे अश्की डामेंशन 4ft 6 इंच 6 lei 2030 रखा ओर एक टियाश यहां जोकि फूरफ्ट बाकर्टिय अपना प्रवाइट कर सकते डोरी इंसाइड ओपेन होगा इसका और एक ऄटिय फीट विर Thrones हो जाएगा जोकर्पी एक फिट विर्थ होगी और फोर फिट शिक्स इंच इसकी आउटर विर्थ होगी यह हम बात करते हैं कीचन डाइनिंग और लिविंग एरिया की सारा कुछ इसमें अटैच दिया गया है यह हमारा डाइनिंग कम की ड्रोइंग रूम हो जाएगा यहां पर आप चार-पांच फैमिली मंबर बैठ भी सकते हैं और यह साथ में एक किचन भी दिया गया जो कि कम्प्लीटली ओपन होगा किचन और जो की पास से ही डाइनिंग एरिया से कनक होगा ताकि प्रोपर्शन लाइट और यह आ सके और यह हमारा स्टेर वाला विंडो हो जाएगा दो और एक विंडो डाइनिंग एरिये टेबल के जस्ट सामने से ओपन होगा आउट साइड अब हम बात करते हैं में पार्ट की हाउस प्लान की हमारा दो बेडरूम जो कि दो करें और यह हमारा एक बेडरूम हो जाएगा इसकी डामेंचन काफी लार्ज रखी गई है उसे हम बाद मेहें दिटेल में देखेंगे यह हमारा बेडरूम फнос्ट हो जाएगा अब हम बात करते हैं बेडरूम 1 क्य ति यह हमारा 10 här 2 11 फ फाइव इंच हो जाएगा काफी लार सकते हैं और आपना ड्रेसिंग इसाइड ओब कर सकते ड्रेसिंग एडियाouri कर सकते हैं रिवसकेंड की बात करते लेद दो अलवएन फिटवर फाइव इंच का हो जाएगा जाँ इससाइड से ल्वाइन फिप व्ला रखा कρο dollar यह यह विभी यह सक्थे बेडरूम फर्स्ट के कंप्रीजन में और एक लार्ज विंडो इस साट ओपन होगा जो की इस्ट वेस्ट रखा गया ताकि पोपर सनलाइट आ सके अब हम इसके फर्स्ट फ्लोर की बात के लिए तो आप चाहे तो इसे एज़िटीज रख सकते हैं या फिर आप लिविंग एर एक थ्री फीट का बालकनी आउटसाइड फ्रम में डोर दिया गया है आप चाहे तो इसे बढ़ा कर इसे बालकनी के फ्रम में यूज कर सकते हैं जो की बेडरूम फर्स सकेंड दोनों के लिए होगा फर्स्ट प्रोर पर कम्प्लीट हाउस प्लान के लेंद की बारत करें तो आउटरवाल फाइव इंच रख सकते हैं अब इसकी हम पिलर काउंट कर लेते हैं और इसके कंस्ट्रक्शन कॉस्ट के को हम दिटेल्स में देखेंगे इसमें नंबर पिलर वान टू थ्री फोर फाइव शिक्स सेवन एट नाइन टैन लेवन तो इसमें कंप्लीट हाउस में आप लेवन पिलर रख सकते हैं और पिलर के डामेंशन की बात करें तो ये टैन इंच बाइट इंच हो जागा जी प्लस टू फ्लोर तक के लिए कंप्लीट हाउस के कंस्ट्रक्शन तो आपको इसमें एराउंड 7.5 लाख रुपया लग जाएगा कंप्लीट फ्लोर को करने में और इसमें अगर इंटेरियर लुक इंक्रीज करते हैं तो इसमें थोड़ा सा कोस्ट बढ़ जाएगा तो आज का ये हाउस प्लान 23 वा 24 का रहा अच्छा लगाउत लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करना ना वोले वीडियो देखने के लिए धन्यवाद